तो गाइज फाइनली मेरे पास आ चुका है oppo का एक और तगड़ा वाला स्मार्टफोन oppo F25 Pro 5G। तो देखते हैं कि oppo ने इस बार दोस्तों F25 में क्या-क्या ऐसा अपग्रेड किया गया है और बॉक्स के अंदर क्या-क्या मिलता है, वो सारी चीज़ इस वीडियो में आपको हम दिखाने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बॉक्स को ओपन कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि बॉक्स के अंदर मुझे क्या-क्या मिलता है। तो दोस्तों बॉक्स का जो रैपिंग था वो रैपिंग को हमने कट कर दिया अच्छे तरीके से। अब हम बॉक्स को ओपन करते हैं, इसके अंदर एयर भरा होता है तो थोड़ा थोड़ा इसको पुश करना होता है, ठीक है। तो बॉक्स अपने आप जो है वो निकल जाएगा। यहाँ पे देखिए ऊपर का जो कवर है अपने आप निकलेगा, बॉक्स ओपन हो गया। उसके अंदर एक और बॉक्स यहाँ पे मिल जाता है। तो चलिए पहले इसके अंदर हम देखते हैं कि इसके अंदर मुझे क्या-क्या मिला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइज कि यहाँ पे सबसे पहले आपको सिम टूल पिन मिल जाता है, जिसकी मदद से आप अपने सिम को लगा सकते हैं और निकाल सकते हैं। यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंटेशन मिल जाता है मोबाइल को गाइड करने के लिए, तो बस इसको रखते हैं साइड में। और यहाँ पे दोस्तों oppo F25 Pro 5G में आपको एक प्यारा सा केस मिलता है, जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल को प्रोटेक्शन कर सकते हैं। आपका मोबाइल का बैक कवर मिलता है, तो काफ़ी खुशी की बात है दोस्तों। अब यहाँ पे दोस्तों बॉक्स के अंदर देखते हैं कि और क्या-क्या मुझे मिला है। तो यहाँ पे दोस्तों चार्जर मिल जाता है। अगर चार्जर की हम बात करेंगे तो 67 वाट का super VOOC TM flash charger आपको मिल जाता है। मतलब कि दोस्तों इस चार्जर से अपने मोबाइल को चार्ज करेंगे तो 48 मिनट के अंदर में 100% आपका मोबाइल को चार्ज कर देगा, फुल्ली चार्ज कर देगा। यहाँ पे साथ में आपको यूएसबी टाइप सी केबल मिल जाता है, जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं। तो बॉक्स के अंदर में ज़्यादा कुछ नहीं था दोस्तों, बॉक्स के अंदर में बस आपको चार्जर और केबल मिला है और सिम टूल पिन था और कुछ डॉक्यूमेंटेशन था। तो दोस्तों चलिए अब हम सब चीज़ को रखते हैं साइड में। अब दोस्तों हम रिव्यू लेने वाले हैं Oppo F25 Pro 5G phone का कि इस बार जो दोस्तों F25 में क्या-क्या बदलाव आया है, क्योंकि इससे पहले F23 था, अभी 25 जो आ गया है। तो दोस्तों देखिए पहले हम थैली को ओपन कर दिए और देखिए दोस्तों ये है फर्स्ट लुक आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों Oppo F25 Pro। Colour की बात करेंगे दोस्तों तो ओशिन ब्लू कलर है दोस्तों, काफी लाजवाब कलर है, कलर में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। डिजाइनिंग की बात करेंगे तो काफी स्लिम और पतला है दोस्तों। यहाँ पे सिम लगाने का ऑप्शन मिलता है ये साइड, और यहाँ पे आपको एक माइक मिलता है, यूएसबी टाइप सी केबल मिलता है और स्पीकर मिल जाता है दोस्तों। और इस साइड की तरफ हम बात करेंगे तो power up down volume button मिलता है और दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम बटन और पावर बटन है दोस्तों। उसके बाद ऊपर में आपको एक नॉइस कैंसिल माइक मिल जाता है और बैक साइड की तरफ एक फ्लैश लाइट मिलता है। कैमरा की बात करेंगे दोस्तों तो कैमरा जो है यहाँ पे आपको ट्रिपल सेटअप कैमरा मिल जाता है, जिसमें दोस्तों 64 एम्पियर का कैमरा है, 8 मेगापिक्सल कैमरा है, 2 मेगापिक्सल कैमरा है दोस्तों। वहीं पे बात करेंगे तो मेन कैमरा जो आपको मिल जाता है वो 64 मेगापिक्सल कैमरा है, 1.2 इंच का सेंसर लगा हुआ है दोस्तों। साइज की बात करेंगे तो 81 डिग्री आपको 6P lens मिल जाता है। वहीं पे दोस्तों अगर हम बात करेंगे 8 मेगापिक्सल कैमरा का तो अल्ट्रा वाइड कैमरा है, 2 मेगापिक्सल कैमरा की बात करेंगे तो माइक्रो कैमरा है। सेल्फी कैमरा की बात करेंगे तो 32 मेगा फ्रंट कैमरा आपको मिल जाता है, जिसमें दोस्तों आई एम एक्स छह आपको सोनी का सेंसर मिल जाता है, एफ टू पॉइंट फोर एटेप्चर लगा हुआ है। वहीं पे दोस्तों एफ पॉइंट टू से पॉइंट सेवन फोर इंच का सेंसर आपको फाइव पी लेंस के साथ मिल जाता है। तो दोस्तों कैमरा क्वालिटी काफ़ी लाजवाब है। आपको जो ट्रिपल सेटअप कैमरा है बैक साइड में, वहां पे भी आपको सोनी का I am x तीन सौ पचपन F two point two eight aperture लगा हुआ है। तो काफ़ी लाजवाब कैमरा है, ऑटो फोकस है दोस्तों। डिस्प्ले की अगर हम बात करेंगे गाइस तो डिस्प्ले आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंच का फुल एच डी डिस्प्ले आपको मिल जाता है एमोलेड डिस्प्ले के साथ दोस्तों। तो अगर हम रैम की बात करते हैं दोस्तों इस फोन का, तो आठ जी बी रैम है ये और एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज है। अगर हम प्रोसेसर की बात करेंगे तो प्रोसेसर दोस्तों आपको मिल जाता है डायमेंसिटी सेवन थाउजेंड फिफ्टी प्रोसेसर आपको मिल जाता है दोस्तों। साथ में आपको एंड्रॉइड फोर्टीन मिलता है और टू टी बी का सपोर्ट आपको मिल जाता है दोस्तों। फ़ोन काफ़ी लाजवाब है, oppo F twenty five Pro काफ़ी लाजवाब फ़ोन बनाया गया है। वीडियो की बात करेंगे तो इस फ़ोन के अंदर में फोर के वीडियो आप चला सकते हो, एटी थर्टी पी एस कर सकते हो, वन एटी पी एस पे आप देख सकते हो, एटी सिक्सटी एफ पी एस कर सकते हो, थर्टी एफ पी एस कर सकते हो, सेवन ट्वेंटी आप कर सकते हो, वन ट्वेंटी एफ पी एस कर सकते हो। कलर की अगर बात करेंगे तो दोस्तों कलर ओसो फोर्टीन पॉइंट जीरो लगा हुआ है दोस्तों। वहीं पे अगर हम बैटरी की बात करेंगे तो पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ आपको मिल जाता है। डिस्प्ले की बात करेंगे गाइस तो वन ट्वेंटी हार्ट एमोलेड स्क्रीन आपको मिल जाता है और साथ में I P sixty five water residential मिलता है, जिसमें दोस्तों तीन मिनट तक का क्षमता है इस मोबाइल को कि आप अगर पानी में डालते हैं या पानी का इस पर फुहारा पड़ता है, पानी उनी पड़ता है तो तीन मिनट तक ये झेल सकता है दोस्तों। तो आपको काफ़ी लाजवाब फ़ोन है दोस्तों ये oppo F twenty five Pro, जो कि रिसेंटली लॉन्च हो गया है। कैमरा की भी बात करेंगे तो आपको हम क्लियर यहाँ पे बता दिए कि ट्रिपल कैमरा का सेटअप है दोस्तों, जिसमें 64 एम्पियर बैक साइड में है और दोस्तों 2 एम्पियर है और 8 एम्पियर का है। तो कैमरा में सोनी का सेंसर लगा हुआ सेट जो है वो काफ़ी लाजवाब है, काफ़ी स्लिम सेट है दोस्तों। अगर हम price की बात करेंगे इंडिया में तो दोस्तों रिसेंटली अभी ये फ़ोन जो लॉन्च हुआ है दोस्तों, अगर फ़ोन पे बात भी आप करेंगे ना तो आपका लुकिंग काफ़ी लाजवाब बनाएगा। आप देख सकते हो कि लुकिंग जो है काफ़ी प्रीमियम लुक लगता है देखने में। तो कैमरा क्वालिटी यहाँ पर देख लीजिए। सबसे पहले मैं आपको price बता देता हूं, आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला अगर आप वेरिएंट लेते हैं oppo F twenty five तो आपको तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के अंदर में आप ले सकते हैं इस फोन को। तो मेरे हिसाब से दोस्तों जिस हिसाब से price है उस बजट में दोस्तों आप ये Oppo F twenty five Pro phone को ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसका जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो काफ़ी लाजवाब है और कैमरा क्वालिटी काफ़ी बेस्ट दिया गया है। मतलब आप फोटो खींचेंगे, वीडियो बनाएंगे तो काफ़ी क्लियरिटी के साथ आएगा, क्योंकि सोनी का सेंसर लगा हुआ है तो सेंसर में पिक्चर क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी काफ़ी लाजवाब होता है दोस्तों। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।